हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आर्किटेक्ट मनदीप चौधरी और आप देख रहे हैं हाउस डॉक्टर चैनल को। तो आइए आज के प्लॉट साइज़ की बात करते हैं। आज का प्लॉट साइज़ 20 बाई 40 फीट का है और 800 स्क्वायर फीट का ये एरिया है। और दोस्तों जो आज का प्लान है ये आपको रेजिडेंशियल प्लस रेंटल देखने को मिलेगा। तो जो इसकी बाकी की जो डिटेल्स हैं वो आपके सामने स्क्रीन पर आ रही होंगी, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके आप इसको आराम से देख सकते हैं। अगर आप इसका 2D layout download करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। हाँ तो आइए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि आपको इससे भी अच्छी वीडियोस आगे देखने को मिलेंगी। आपको फ्रंट एलिवेशन अच्छा मिलता ही है, आपको अच्छी बाउंड्री वॉल भी देखने को मिल जाएगी। और इसी के साथ दोस्तों आप इसके फ्रंट में देख सकते हैं आपको ऑफसेट देखने को मिलेगा। आप इस जगह को अपने हिसाब से यूटिलाइज कर सकते हैं। और दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपको अच्छी खासी पार्किंग देखने को मिल जाती है और जो स्टेयर है वो हमारी आपको आउटसाइड में ही देखने को मिलेगी, क्योंकि ये हाउस हमने रेंट पर्पज़ के लिए बनाया है। हाउस में एंटर करते ही सामने आपको एक ग्रास बॉल दिखेगी। ये हमने इसलिए लगाया है ताकि एंट्री पे अच्छा लगे। अगर आप इसके राइट साइड में देखें तो आपको एक वॉशरूम भी देखने को मिल जाता है और ये वॉशरूम हाउस के अंदर रहेगा। और दोस्तों जो फर्स्ट फ्लोर का प्लान है वो आपको इससे थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलेगा, जो कि आप वीडियो में आगे देख सकते हैं। तो दोस्तों अभी हम आ गए हैं हमारे हाउस के ड्राइंग एरिया में। आप इसकी सीलिंग्स देख सकते हैं, सीलिंग में हमने फुली वुडन रखा है और बाकी आपको यहाँ पर एक अच्छा सिटिंग स्पेस देखने को मिल जाता है और सामने एक बड़ा टीवी यूनिट भी आपको देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आप इसी के साथ में देखते हैं तो आपको हाउस का फर्स्ट बेडरूम मिल जाता है और इस बेडरूम में आपको अच्छी वार्डरोब भी देखने को मिलती है। और ये वाले रूम की अच्छी बात ये है कि आपको इसमें क्रॉस वेंटिलेशन देखने को मिलेगी।
तो दोस्तों आगे बढ़ते हुए अभी हम चलते हैं हाउस के सेकंड बेडरूम की तरफ। आप देख सकते हैं आपको एक अच्छा और स्लिक डिज़ाइन देखने को मिल जाता है और अच्छी हमने यहाँ पर आपको वार्डरोब दी है, सामने एक टीवी यूनिट और आपको अटैच टॉयलेट भी देखने को मिलेगा। हाँ तो दोस्तों इससे आगे बढ़ते हुए अभी हम चलते हैं हाउस के किचन प्लस डाइनिंग एरिया में। आप देख सकते हैं हमने इसको कंबाइंड रखा है और जो हमारा फर्स्ट फ्लोर है वहाँ पे आपको ये दोनों चीज़ें सेपरेट देखने को मिलेंगी। बाकी जो इस किचन का ओवरऑल व्यू है आप देख सकते हैं, हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों अगर आप किचन के बैक साइड में देखें तो आपको एक अच्छा ऑफसेट देखने को मिल जाता है और आप इस जगह को अपने हिसाब से यूटिलाइज़ कर सकते हैं। और आप इसकी वेंटिलेशन का ऊपर देख सकते हैं, हमने ऊपर एक बड़ा जाल दिया है। हाँ तो इसी के साथ आगे बढ़ते हुए अभी हम चलते हैं दोस्तों हमारे फर्स्ट फ्लोर एरिया की तरफ। आपको एंट्री लेते ही सामने लिविंग प्लस डाइनिंग एरिया देखने को मिल जाएगा और एक OTS भी हमने इसमें दिया है और सामने आपको एक कॉमन टॉयलेट भी देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं आपको अच्छी सीटिंग मिल जाती है। फर्स्ट फ्लोर पर भी ग्राउंड फ्लोर की तरह सेम रूम ऊपर देखने को मिल जाता है। और इस रूम की अच्छी बात यह है कि आपको इसके साथ अच्छे साइज़ की एक बालकनी अटैच देखने को मिलेगी। और दोस्तों आपको लिविंग एरिया में ही आपको OTS देखने को मिल जाता है और कॉमन टॉयलेट भी देखने को यहाँ पे मिल जाता है।
तो आप फर्स्ट फ्लोर का सेकंड बेडरूम देख सकते हैं। अच्छा स्पेस मिल जाता है आपको, सामने टीवी यूनिट मिल जाता है और आपको इस बेडरूम के साथ भी अटैच टॉयलेट देखने को मिलेगा। और दोस्तों इसी के साथ आप देख सकते हैं इसमें आपको ऊपर की किचन जो है ये आपको सेपरेट देखने को मिल जाती है और आपको इसी किचन के पीछे भी एक ऑफसेट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अभी हम चलते हैं हाउस के टेरेस एरिया की तरफ। यहाँ पर जो टेरेस है वो आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। और इसी के साथ दोस्तों आप इस वीडियो को एंजॉय कीजिए और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहेंगी। दोस्तों आप हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।